तो दोस्तों फाइनली आप लोगों के समस्त में BA first semester political science यानी राजनीति शास्त्र का पूरा का पूरा क्वेश्चन पेपर लेकर आ चुका हूं। तो आपको इस वीडियो से ये आइडिया लगेगा कि इस बार जो परीक्षा होने वाली है Political Science की, उसमें किस प्रकार के प्रश्न आने वाले हैं और किस प्रकार के प्रश्न पूछे जाते हैं। तो कुल मिला के ये वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है, क्योंकि मैंने आप लोगों के समस्त पूरा का पूरा क्वेश्चन पेपर यानी फुल क्वेश्चन पेपर आप लोगों के समस्त लेकर आ चुका हूं। और इसमें से कौन से महत्वपूर्ण प्रश्न हैं और आपके परीक्षा में इस बार जो होने वाली उसमें इन यानी कि इस क्वेश्चन पेपर से कितने क्वेश्चन ऐसे हैं जो आपकी परीक्षा में आने के चांस है इस बार। तो वीडियो को लास्ट तक देखेंगे तो आपको काफ़ी हेल्प मिलेगी और आपको काफ़ी यहाँ पर ये भी आइडिया लगेगा कि हाँ प्रश्न किस प्रकार के आ रहे हैं, हमको कैसे तैयार करना है। तो लास्ट तक देखेंगे तो आपको काफ़ी मदद मिलने वाली। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। ये जो हमारे B.A 1st semester के छात्र हैं, जिनको आने वाले दिनों में 2022-23 के सेशन में Political Science राजनीति शास्त्र का पेपर देना है, वो ध्यान से समझेंगे। बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है। हो सकता है आपकी यूनिवर्सिटी में अति लघु उत्तरीय प्रश्न आए, लघु उत्तरीय आए, विस्तृत उत्तरीय आए, तीन प्रकार के प्रश्न आते हैं। लेकिन कुछ यूनिवर्सिटियों में पूरे का पूरे कहने का मतलब ये कि उसमें ना लिखा होता अति लघु उत्तरीय, ना लघु उत्तरीय, ना विस्तृत उत्तरीय, मतलब कि एक तरफा क्वेश्चन दे दिए जाते हैं कि इसमें से सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, सात हैं तो इसमें से पाँच हल करिए या फिर दस हैं तो सात हल करिए, ऐसे हो जाता है। जैसे यहाँ पर लिखा है एग्जाम्पल के रूप में है, यहाँ पर सात क्वेश्चन मैंने देख रखा है, लेकिन बताया जा रहा है इसमें पांच प्रश्न इंपॉर्टेंट है, पांच प्रश्न आपको हल करने होंगे, ठीक, कम से कम पांच के उत्तर देना होगा। तो चलिए देखते हैं कौन से महत्वपूर्ण प्रश्न है। पहला प्रश्न जो है Political Science राजनीति शास्त्र का है। देखिए आप लोग ध्यान से समझिए, क्योंकि क्वेश्चन पेपर है छात्रों के द्वारा भेजा गया तो थोड़ा आप लोगों को हो सकता है क्लियर ना दिख पा रहा होगा, लेकिन थोड़ा समझिएगा, समझने का प्रयास करिएगा आप सभी। पहला प्रश्न है कि राजनीति शास्त्र की परिभाषा कीजिए या फिर दीजिए तथा अर्थशास्त्र और इतिहास के साथ इसके संबंध की विवेचना कीजिए। पहला तो आपको राजनीति शास्त्र का पेपर है यानी Political Science का, तो राजनीति क्या है और राजनीति शास्त्र की परिभाषा तो आपको सबसे पहले पढ़ लेनी है और अच्छे से समझ लेना है, क्योंकि यही मेन टॉपिक है, ठीक है। उसके बाद इसकी परिभाषा पूछा जा रहा है तो आप लोग तुरंत उत्तर दे देंगे। यहाँ पर हालांकि पंद्रह अंक इस क्वेश्चन के लिए निर्धारित हैं, हो सकता है आपकी यूनिवर्सिटी में इस क्वेश्चन के लिए पाँच ही नंबर दिए जाएं, ठीक है, हो सकता है आपकी यूनिवर्सिटी में इसी प्रश्न के लिए आपको दस नंबर दिए जाएं। तो अलग-अलग यूनिवर्सिटियों में अलग-अलग रूल्स हो सकते हैं, लेकिन क्वेश्चन जो है सभी के लिए महत्वपूर्ण है, जितनी भी यूनिवर्सिटियाँ हैं, ठीक है। उसके बाद ये क्लियर हो गया। उसके बाद लिखा तथा अर्थशास्त्र जो होता है और इतिहास, एक सब्जेक्ट अर्थशास्त्र भी होता है, आप सभी को मालूम है, और इतिहास भी होता है, हिस्ट्री, ठीक है। इसके साथ इसके संबंध क्या है, मतलब कि ए अर्थशास्त्र जो है और इतिहास के साथ इसका क्या संबंध है, किस प्रकार ये एक दूसरे से रिलेट कर रहे हैं, मतलब कि रिलेटेड है, वो आपको बताना है। ये प्रश्न आपको तैयार करना है, बहुत ही महत्वपूर्ण है, ठीक है। अर्थशास्त्र और इतिहास के संबंध आए या ना आए इसकी तो हंड्रेड परसेंट गारंटी नहीं, लेकिन राजनीति शास्त्र की परिभाषा परीक्षा में आपकी आएगी, इसकी हंड्रेड परसेंट मैं गारंटी ले रहा हूँ, ठीक है। ये प्रश्न तैयार कर लीजिएगा, हाई लेवल सारे प्रश्न जो मैं आपको बताऊंगा इन सभी का उत्तर आप क्वेश्चन पे, आपने क्वेश्चन बैंक खरीदी है, क्वेश्चन बुक है या फिर मान लीजिए सीरीज खरीदी या फिर इंटरनेट पे, तो आपको गूगल पे तो फ्री में इसका आंसर मिल जाएगा। आप लोग नोट कर लीजिएगा क्वेश्चन, उसके बाद गूगल पे लिख दीजिएगा या फिर बोल के लिख दीजिएगा कि राजनीति शास्त्र की परिभाषा कीजिए तथा अर्थशास्त्र और इतिहास के साथ इसका संबंध बताइए। आपकी समस्त तुरंत उत्तर हिंदी में आ जाएगा, पढ़ लीजिएगा, ठीक है, ओके। अगला प्रश्न है कि राजनीति शास्त्र के क्षेत्र का विवेचन कीजिए। राजनीति जो शास्त्र है इसके जो क्षेत्र हैं उसका विवरण दीजिए या फिर विवेचन कीजिए या फिर समझाइए, उसके बारे में प्रश्न पूछ रहा है। तो आपको ये तैयार कर लेना, ये भी जनरली और टॉप लेवल का क्वेश्चन है। इंग्लिश में भी यहां पर दिया गया है कि discuss the scope of political science, ठीक है, यानी कि Political Science का क्या स्कोप है। बहुत ही हाई लेवल का और जनरली प्रश्न है, आपको प्रिपेयर करना है हंड्रेड परसेंट। ओके, ये इंपॉर्टेंट हो गया। अब बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न आप लोगों की समझ आ गया है, कौन सा है चलिए पढ़ते हैं पहले, उसके बाद हम आपको बताते हैं। पहला यानी कि तीन नंबर क्वेश्चन है कि is political science a science discuss, यानी कि क्या राजनीति विज्ञान एक विज्ञान है, विवेचना कीजिए या फिर समझाइए। कहने का मतलब ये है क्या जो राजनीति विज्ञान होती है वह एक विज्ञान है, है तो समझाइए, है तो इसको एक्सप्लेन कीजिए, डिस्कस कीजिए, विवेचना कीजिए, ठीक है। तो आपको प्रूव करना है कि राजनीति एक विज्ञान है या फिर नहीं है, है तो इसके बारे में डिस्कस करिए, वो प्रश्न है। बहुत ही हाई लेवल का और जनरली प्रश्न है, आपकी परीक्षा में देखने को मिल सकता है, तो तैयार कर लीजिएगा, हंड्रेड परसेंट चांस है इस प्रश्न के आने के आपकी परीक्षा में। ओके, ठीक है, समझ गए। पंद्रह नंबर का प्रश्न है, हो सकता है आपकी परीक्षा में पांच ही नंबर का आ गया तो अब आपके पांच नंबर तो क्लियर हो जाएंगे। सारे जो उत्तर हैं, हालांकि हम पूरी तरह आप लोगों के लिए प्रिपेयर हो रहे हैं, जितने भी हमारे पास क्वेश्चन पेपर हैं प्रीवियस ईयर के, उन सभी का क्वेश्चन पेपर तो हमने हमारे पास है ही, ठीक है, पिछले साल का फ़र्स्ट सेमेस्टर का, और साथ में उसका उत्तर अभी हमारे पास नहीं है, मतलब कि एग्जैक्ट उत्तर अभी हम तो इसका एक्सप्लेन कर देंगे, लेकिन एग्जैक्ट जो उत्तर होता है दो सौ शब्दों में, पाँच सौ शब्दों में, वो हम आप लोगों के लिए तैयार कर रहे हैं। आप लोगों की जो वेबसाइट है क्वेश्चन पेपर डॉट कॉम, उस पर आपको सभी क्वेश्चनों का, जितने भी क्वेश्चन पेपर पिछले साल के हैं, उन सभी का उत्तर वहां पर आपको मिलेगा। तैयार हो रहा है, बस कुछ दिन का वेट करिए, जल्द ही आप लोगों के समस्त हम उसका अनाउंसमेंट करेंगे। ओके, अगला पॉइंट है, यानी कि अगला क्वेश्चन है कि राजनीति शास्त्र के अध्ययन के ऐतिहासिक उपागम का विश्लेषण कीजिए तथा इसके अवगुण बताइए। यानी कि राजनीति शास्त्र का अध्ययन और उसके ऐतिहासिक उपागम पर विश्लेषण करना है, अवगुण बताना है, ठीक है। अगला इसी में है कि राजनीति शास्त्र के अध्ययन के व्यवहारवादी उपागम की प्रमुख विशेषताओं की विवेचना कीजिए। पांच नंबर, ये भी यहाँ पर फिफ्टीन नंबर का दिया गया है, तो इसको आपको नोट कर लेना है।
ये भी इंपॉर्टेंट प्रश्न है आपकी परीक्षा के लिए, ठीक है। तो इसको भी आपको अच्छे से तैयार करना है, ये भी आपकी परीक्षा के लिए महत्वपूर्ण है, ठीक है। ओके, चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट प्रश्न की ओर। नेक्स्ट प्रश्न ये है कि राज्य की उत्पत्ति के सामाजिक समझौते के सिद्धांत का आलोचनात्मक परीक्षण कीजिए। राज, देखिए यहाँ पर और भी प्रश्न फूट रहे हैं, यानी कि उत्पन्न हो रहे हैं कि राज्य क्या है, राज्य की परिभाषा दीजिए, ठीक है। ये प्रश्न भी आपकी परीक्षा में आ सकता है, ठीक है। और यहाँ पर प्रश्न ये भी बन सकता है कि राज्य की उत्पत्ति के सामाजिक समझौते क्या हैं एवं इसके सिद्धांत का आलोचनात्मक परीक्षण कीजिए, ठीक है। कुल मिला के इस प्रश्न का उत्तर आपको इस प्रकार देना है कि राज्य की जो उत्पत्ति है वो किस प्रकार होती है और सामाजिक समझौते के सिद्धांत क्या है उसके बारे में लिखना है, बस। आलोचनात्मक परीक्षण ही छोड़ दीजिए पॉइंट, ठीक है, क्योंकि ये कंफ्यूज क्रिएट करने वाला है। बस इतना ही आंसर आप लोग डाल के पढ़ लीजिएगा, पूरे नंबर आपको एग्जामिनर दे देगा। ओके, अगला प्रश्न है कि सात नंबर ध्यान दीजिएगा कि कल्याणकारी राज्य की विशेषताओं तथा कार्यों का वर्णन कीजिए। थोड़ा ब्लर दिख रहा होता होगा, लेकिन मैं आपको प्रश्न फिर से पढ़ दे रहा हूं। प्रश्न ये है सात नंबर कि कल्याणकारी राज्य की विशेषताओं तथा कार्यों का वर्णन कीजिए। या प्रश्न आप हो सकता है यही जरूरी नहीं कि प्रश्न आ जाए, प्रश्न इस प्रकार भी हो सकता है कि राज्य की विशेषताएं बताइए तथा उसके कार्य लिखिए। तो आपको जो रा कल्याणकारी राज्य है उसकी पहले पहले तो राज्य की परिभाषा आपको पढ़नी है, दूसरी उसकी विशेषता पढ़नी है, फिर आपको उसके क्या-क्या महत्वपूर्ण कार्य हैं, ठीक है, उसके बारे में पढ़ना है। बहुत ही हाई लेवल का और जनरली प्लस है ये प्रश्न आपकी परीक्षा में देखने को भी मिलेगा। इस प्रश्न के आने के हंड्रेड परसेंट चांस है, तो इस क्वेश्चन को आपको तैयार कर लीजिएगा, ठीक है। पिछले साल का पूरा का पूरा Question Paper है और बहुत सारे ऐसे प्रश्न हैं जो इस बार जो यहाँ पर Question Paper आप लोग देख रहे हैं, इनमें से ही भी आपकी परीक्षा जब भी होगी महीने में, पंद्रह दिन में, तो इसमें से बहुत सारे क्वेश्चन उसमें आपको देखने को मिलेंगे, देख लीजिए। क्योंकि मैंने पिछली बार भी बोला था, जो जो प्रश्न बोले थे लगभग अस्सी से पचासी परसेंट मेरे द्वारा बताए गए प्रश्न आए थे। अब आप लोग समझ सकते हैं, क्योंकि आप सभी के लिए हम हार्ड वर्क करके करते भी तो हैं। और ठीक है, ये प्रश्न तैयार कर लेंगे, सभी का उत्तर आपको गूगल पे मिल जाएगा, गूगल बाबा फ्री में आपको दे देंगे। अगला प्रश्न यहाँ पर आ जाएगा आठ नंबर। आठ नंबर है, देखिए ये थोड़ा जो हमारा पेज है ये और भी ब्लर है, लेकिन हम आपको क्वेश्चन समझा देंगे, ठीक है, कि क्वेश्चन क्या लिखा है यहाँ पर। लिखा क्वेश्चन ये है कि विधि की अवधारणा को स्पष्ट कीजिए, कानून एवं नैतिकता के बीच क्या संबंध है। विधि की अवधारणा की परिभाषा देनी है या फिर स्पष्ट करना है, कानून तथा नैतिकता में क्या संबंध है, एक दूसरे से किस प्रकार रिलेट है, क्या संबंध है कानून एवं नैतिकता में। तो ये पॉइंट बहुत ही कॉमन है, इसको आपको तैयार करना है, कानून एवं नैतिकता में संबंध या इसके बीच क्या बदलाव है, ये एक दूसरे से कैसे डिफर है, ठीक है। तो ये भी महत्वपूर्ण प्रश्न है, इसको तैयार करना आपको जरूरी है।
अगला प्रश्न आप लोगों की समझ आ गया है कि स्वतंत्रता की अवधारणा को समझाइए, यानी कि जो स्वतंत्रता होती है एक प्रकार से मान लीजिए स्वतंत्रता की परिभाषा आप लोग समझ लीजिए। स्वतंत्रता की अवधारणा को आपको एक्सप्लेन करना है तथा स्वतंत्रता एवं समानता के मध्य क्या संबंध है। जो स्वतंत्रता होती है, आप फ्रीडम है, स्वतंत्र हैं, और समानता क्या चीज़ होती है, इनके दोनों के बीच क्या बदलाव है, एक दूसरे से किस प्रकार इनका संबंध है, तो संबंध बताना है किस प्रकार। जैसे कि आप लोग एग्जाम्पल खुद ही समझ गए होंगे संबंध का मतलब, ठीक है, कि वो हमारे रिलेशन वाले हैं, हमारा उनसे क्या संबंध है, ठीक है, तो आप लोग समझ गए होंगे। तो इसको भी तैयार करना, ये भी महत्वपूर्ण प्रश्न है आपकी परीक्षा के लिए। ओके, अगला प्रश्न आप लोगों को समझ आ जा रहा है कि न्याय यानी कि जस्टिस, ठीक है, न्याय की अवधारणा पर एक निबंध लिखिए, न्याय के बारे में पढ़ लीजिएगा, ठीक है, जस्टिस के बारे में। ओके, बहुत ही महत्वपूर्ण और कॉमन क्वेश्चन है, न्याय से जुड़ा ये आपकी परीक्षा में क्वेश्चन आएगा जरूर, ठीक है, चाहे वो अति लघु उत्तरीय में आए, चाहे लघु उत्तरीय में आए, चाहे विस्तृत उत्तरीय में आएगा, पक्का देख लीजिएगा। तो न्याय की अवधारणा के बारे में आपको निबंध, मतलब कि क्या होता है, कैसे इसमें प्रोसेस होता है, वो आपको लिखना है, ठीक है, निबंध टाइप आप लोग समझ रहे हैं। आप लोगों ने नाइन्थ टेंथ इलेवंथ ट्वेल्थ में खूब निबंध लिखा है ना, आप लोगों ने गाय पे निबंध लिखे, होली पे निबंध लिखे, दीपावली पे निबंध लिखे, बहुत सारे निबंध लिखे। तो उसी प्रकार न्याय की अवधारणा पर एक निबंध लिखना आप लोगों को, ठीक है, जो कानून होता है, ओके, न्याय। तो I hope आपको समझ में आ गया। पूरे के पूरे इस क्वेश्चन पेपर में 10 क्वेश्चन थे जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण थे, 10 के 10। I hope आपको समझ में आ गया भी होगा और आप इन प्रश्नों को तैयार, अगर सारे क्वेश्चन जो मैंने आपको बताए हैं, 10 प्रश्न हैं इस क्वेश्चन पेपर में, अगर 10 के उत्तर आप अच्छे से पढ़ लेंगे तो कम से कम इसी वीडियो से 25 से 30 नंबर आपके 100% डन हो जाएंगे, इस बात की मैं आपको भरोसा दिला रहा हूँ, ठीक है। तो I hope आपको वीडियो अच्छी लगी होगी तो लाइक करिएगा। अगर आप इसी तरह और भी सब्जेक्ट के क्वेश्चन पेपर चाहते हैं तो कमेंट सेक्शन में आप लोग हमें बताइएगा, और Telegram, व्हाट्सअप और वेबसाइट पे विजिट करके वहां से भी आप तैयारी कर सकते हैं, एग्जाम टाइम टेबल डाउनलोड कर सकते हैं। वेबसाइट पे जाके लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में question paper dot com website का नाम है, तो वहाँ पे आपको काफ़ी, अ, मटेरियल मिल जाएगा। मिलते हैं एक और नई वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।